साल 2004 में यशराज फिल्म्स के बैनर तले धूम नाम की फ़िल्म आई थी। जॉन अब्राहम, abhishek bachchan और uday chopra मेन लीड में थे। संजय गढ़वी फ़िल्म के डायरेक्टर थे। यशराज फिल्म्स ने ये फ़िल्म एक एक्सपेरिमेंट के तौर पर बनाई थी। इस फ़िल्म के लिए काफ़ी कम बजट रखा गया था। डायरेक्टर को भी हिदायत थी कि फिजूल खर्ची नहीं होनी चाहिए, लेकिन कहानी कहने और एक्शन दिखाने का ये नया तरीका लोगों को बहुत पसंद आया। समय के साथ धूम एक कल्ट फ़िल्म बन गई। इसके दो साल बाद साल 2006 में यशराज फिल्म्स धूम 2 लेकर आए। इस बार फ़िल्म का बजट बढ़ा दिया गया। ऋतिक रोशन और ऐश्वर्या राय जैसे सितारों को नेगेटिव रोल में कास्ट किया गया। फ़िल्म ज़बरदस्त हिट रही। इसके बाद धूम थ्री आने में सात साल लगे। 2013 में जब फ़िल्म आई तो आमिर खान नेगेटिव रोल में दिखे और साथ ही डबल रोल में भी। फ़िल्म ने बॉक्स ऑफिस पर पैसों की बारिश कर दी। तब से आज तक इन 11 सालों में धूम फ्रेंचाइज को लेकर तरह तरह की खबरें आती रही हैं। अब फिर एक खबर आई है। फिल्मी दुनिया की खबरें देने वाली वेबसाइट पिंक विला का दावा है कि dhoom 4 को लेकर वाईआरएफ में प्री प्रोडक्शन का काम तेज़ी से चल रहा है। खुद आदित्य चोपड़ा इसका सुपरविजन कर रहे हैं। रिपोर्ट के मुताबिक ranbir kapoor को dhoom 4 के लिए साइन भी कर लिया गया है। रणबीर फ़िल्म में निगेटिव किरदार निभाते नज़र आएँगे। रणबीर के साथ काफ़ी लंबे समय से इस फ़िल्म को लेकर डिस्कशन चल रहा था। रणबीर ने फ़िल्म का बेसिक आइडिया सुनने के बाद फ़िल्म करने में इंटरेस्ट दिखाया था और आखिरकार अब जाकर रणबीर ने फ़िल्म को हाँ कर दिया है। आदित्य चोपड़ा को लगता है कि धूम लेगेसी को आगे बढ़ाने के लिए रणबीर एक शानदार चॉइस है। रिपोर्ट के मुताबिक आदित्य चोपड़ा धूम फ्रेंचाइज को पूरी तरह रिबूट करना चाहते हैं और यह सिर्फ़ कहने के लिए नहीं, बल्कि सही मायने में रिबूट होगा। नई जनरेशन के विलन के तौर पर ranbir kapoor होंगे तो कॉप्स के लिए भी नई जनरेशन के हीरोज की तलाश की जाएगी। यानी जूनियर बच्चन और uday chopra की धूम फ्रेंचाइज से छुट्टी हो चुकी है। हालाँकि एसीपी जय दीक्षित और अली के किरदार में कौन नए हीरो दिखाई देंगे, ये तो भविष्य ही बताएगा। फ़िल्म की कोर स्टोरी तय हो चुकी है, अब yrf कास्टिंग पर काम करेगा। इस रिपोर्ट में एक सोर्स के हवाले से दावा किया गया है कि dhoom 4 धूम फ्रेंचाइज की सबसे बड़ी फ़िल्म होगी। न सिर्फ़ सबसे बड़ी, बल्कि इंटरनेशनल स्टैंडर्ड के हिसाब से ये फ़िल्म बनाई जाएगी। yrf 2000 2025 के आखिर में या 2026 के शुरुआत में फिल्म को फ्लोर पर ले जाना चाहता है। तब तक रणबीर कपूर संजय लीला भंसाली की लव एंड वॉर के साथ साथ रामायण पार्ट वन और पार्ट टू की शूटिंग भी खत्म कर चुके होंगे। मिड 2025 तक धूम 4 के लिए डायरेक्टर को लॉक कर दिया जाएगा ताकि वो रेकी और प्री प्रोडक्शन के काम में वाईआरएफ के साथ मिलकर काम कर सके। कुल मिलाकर यह कहना गलत नहीं होगा कि ये रणबीर कपूर के करियर का एक शानदार फेज चल रहा है, जहां उनके पास संजय लीला भंसाली की लव एंड वॉर है, रामायण पार्ट वन है, पार्ट टू है, एनिमल पार्क है और अब dhoom 4 जैसी एक शानदार और बड़ी फिल्म भी है।